इसमें लिए रावान रोहीम, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है साइनॉपसिस चैटर नंबर 3 के बाले से, जो कि देटा कमिनिकेशन के बारे में है यह चैप्टर और इसमें मैं आपको बता देता हूँ किस तरीक से हम अपने जो टॉपिक है उसके हम कवर अप करेंगे और क्या का चीज से इसके इंदर आएंगी तो इसका जो साइनॉपसिस इसमें पहला जोम टॉपिक किसमें देखेंगी तरीक से लिए इसमें किसे कहते है अब जब देटा कमिनिकेशन की बात होगी तिए पहरा पोगा दो, हम जो इसमें सीखेंगे वह बादा और उसके टाइप्स, डेटा क्या होता है? उसके ताइप ताप के बारे में देटा के क्मिनिक fibs के वाज़ी निश्वाद के का लिए कंपूलने होते हैं क्या सिखिए कई की बार्राइब निश्वाद करें मॉन के बारे मौल्ड Concept करें नर्जार के यह निरिक होता है और इसीरिक साफ के फॉप्रेक्श्य नि durability तो इनमें फर्क घाह् से तरीक के बारेंगे में पड़ेंगे नाव होता है दू तरत को होता है यह में उस हमें भी नहीं डिस्क्स करेंगी cuántव एंट-ट्सक्राइब या इसके अंदर आने वाले जो दो टम्स हैं, एक broadband, आपने बड़ा नाम सुना होगा इंटरनेट के इंटरनेट के इंटरनेट के इंटरनेट के इस तरह के और एक baseband होता है, इन दोनों में हम डिफ्रेस्ट देखेंगे कि broadband और baseband के तरह में का difference होता है, उसके बाद जो है coding scheme, जो हम यहाँ पर देखेंगे, और साथमा जो इसके अंदर जो टॉपिक है, वो है communication media, communication media जो है, वो दो तरक होता है, या तो guided होता है, या unguided होता है, तो जो guided है, मतलब वो wired वाला होता है, उसके अंदर cable use होती है, आप उसमें cables की तीन categories है, main, जिसमें एक twisted pair है, एक quercal cable है, और fiber optics है, तो इसके बारे में, जो है, वो difference देखर रहेगा, कि इन दिनों के इन दुना है difference किया है, unguided media, जो कि wireless connections होता है, या जा तो satellites होता है, जिसको radio waves कहते है, या mobile communications, जिसको microwaves कहते है, या microwave और radio waves के बारे में हम यहाँ पर देखेंगे, और आखरी topic होगा, इस chapter का, वो होग तो आप इन तरह की होती है, जा तो यह external होती है, या यह internal होती है, built-in, या यह wireless होती है, तो तीन तरह की आप इसको साथ, यह वो यूज कर सकते हैं, और तीनों के हम difference देखेंगे, कि किसके मदर क्या होता है, इस तरह किस हमारा topic complete हो जाएगा, और यह है, पुरे chapter का synopsis, और इसके उपर आपको वीडियो इनिशालला मिल जाएगी, बलकि जब आप यह वीडियो देखरेंगे, इसके साथ दूसरी वाली वीडियो भी इनिशालला आप रोग हो चुकी होगी, तो आप इन topics के वीडियो देखें, जैसे मैंने आपको पताया है, कि synopsis हमिशा देखना च